हेलो दोस्तों, मैं Himanshu Rathor. तो कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ सभी लोग बढ़िया होंगे। और हमारे सामने खड़ी है XUV seven double O X seven variant है, diesel manual, seven seater variant है, luxury pack के साथ। अब आप इसको टॉप मॉडल कह सकते हैं, सभी फीचर इसमें मिल जाते हैं luxury pack में। और इसके ऊपर वाले वेरिएंट में ऑल व्हील ड्राइव के साथ आपको ऑटोमेटिक का ऑप्शन आ जाता है। तो मैनुअल में सबसे ऊपर वाला वेरिएंट आपके लिए यही है। तो भाई ये गाड़ी लुक्स के मामले में तो जलवा एकदम, XUV700, पता ही आपको इसका नाम। और उसके बाद इसकी सेफ्टी की बात करूँ तो करीबन 5 स्टार की सेफ्टी तो ये देती ही है। मैं हूँ अभी इस टाइम पांवटा साहिब महिंद्रा में। शोरूम के डिटेल आपके सामने, कांटेक्ट कर सकते हैं आप, बाकी डिस्क्रिप्शन में भी आपको एड्रेस मिल जाएगा। यहाँ पर इसका एक शोरूम प्राइस है तेईस लाख तेरह हज़ार रुपये। ऑन रोड प्राइस अपने स्टेट के हिसाब से आप देख लेना। तो सबसे पहले फ्रंट लुक्स की बात करते हैं। तो सबसे पहले आपको एक मस्कुलर बोनेट मिल जाता है, काफ़ी हाइट है इसकी और एकदम चौड़ी गाड़ी मिल जाती है फुल एलईडी सेटअप के साथ। ये देखो आप कितना चौड़ा बोनेट है इसका। उसके बाद में एक बीच में प्यारी सी चीज़ दिखती है, महिंद्रा का न्यू लोगो, जो कि काफ़ी बढ़िया लगता है। और उसी के नीचे आता है अपना कैमरा सेटअप 360 डिग्री व्यू के लिए। ग्रिल मिल जाती है आपको ग्लॉसी ब्लैक के साथ। और इसमें जो ये लाइनें हैं सिल्वर है, और सिल्वर और जो आपकी क्रोम आता है थोड़ा सा उससे ये अलग है, बाकी अच्छा काफ़ी लग रहा है ये। बाकी ग्लॉसी ब्लैक का यूज़ करा है। अब यहाँ पर मैं अगर XUV की हेडलाइट की बात करूँ तो टोटली आपकी ये एलईडी मिलेगी, कंप्लीट एलईडी के साथ। और इसमें जो डीआरएल है ये भी आपकी कंप्लीट एलईडी मिलेगी। तो मतलब सब कुछ इन लोगों ने एलईडी करा है, इंडिकेटर भी एलईडी और डीआरएल्स भी इसकी काफ़ी बड़ी है। देखो क्या मस्त लुक आता है और ग्लॉसी ब्लैक के साथ। और नीचे जो आपकी फॉग लैंप है यह भी आपको एलईडी में मिल जाते हैं। तो टोटल इन लोगों ने एलईडी का यूज़ करा है। ऐसे कुछ आते हैं इसके फॉग लैंप जो कि फुल्ली एलईडी है। अब भैया इतने पैसे ले रहे हैं महिंद्रा तो कुछ तो मिलना ही चाहिए, है ना। फॉग लैम्प के चारों ओर ब्लैक कलर का ट्रीटमेंट मिल जाता है और इस तरह से आता है इसका लुक, ज़बरदस्त लुक के साथ आती है गाड़ी। और यहाँ पर अपना ये हुक वगैरह आप लगा सकते हैं। और नीचे वाली जो ग्रिल है आपकी ब्लैक में मिलेगी और इसके ऊपर जो ग्लॉसी ब्लैक का यूज़ भी करा है और स्किड प्लेट भी आपको नीचे मिल जाएगी सिल्वर कलर में। अब गाड़ी के आते हैं साइड प्रोफाइल में। और साइड प्रोफाइल में हमें क्या क्या दिखाई देता है, पहले सबसे पहले वाइपर, इस तरह के कुछ उसमें वाइपर आते हैं दो। और यहाँ पर आपको कैमरा मिल जाता है अपना रडार बेस्ड, जो इस गाड़ी में काफ़ी सारे फीचर आते हैं, लेन कीप असिस्ट। तो आ गए हम साइड प्रोफाइल में। साइड प्रोफाइल में ये ब्लैक कलर की क्लैडिंग दी गई है जो कि काफ़ी बढ़िया लग रही है। पूरी गाड़ी में ये आपको कवर कर रही है। टायर साइज की बात करें तो इसमें मिल जाता है आपको two thirty five sixty R eighteen inch के टायर। और ऐसे कुछ मिलते हैं इस गाड़ी में एलॉय व्हील, जो कि एक नंबर है, आपको बिल्कुल भी अपग्रेड कराने की जरूरत नहीं है। कंपनी ने पहले से इसमें इतने बेस्ट एलॉय व्हील दिए हैं कि आपको कोई भी चेंज नहीं मांगता है। आप एक बार खुद देख लो साइड प्रोफाइल क्या मस्त लग रही है। और आप लोगों ने मार्केट में घूमते हुए भी देखी होगी गाड़ी, एक नंबर है। और ऐसे कुछ आते हैं बड़े से ओआरवीएम, जिसमें आपको इंडिकेटर की प्लेसमेंट मिल जाती है और आपको इसमें कैमरा भी मिल जाता है 360 डिग्री कैमरा। और यहाँ पर क्रोम की लाइनिंग का यूज़ करा है जो कि पीछे तक जा रही है, काफ़ी बढ़िया लग रही है। और बी पिलर आपको ग्लॉसी ब्लैक के साथ मिलेगा। स्मार्ट डोर हैंडल मिल जाते हैं इसमें आपको, जिसको प्रेस करने से ही बाहर की तरफ आ जाते हैं, मतलब वही आपके रेंज रोवर वाले। और यहाँ से अपना की से आप इस गाड़ी को खोल सकते हैं। और बाकी नीचे आपको साइड बीडिंग मिल जाती है, देखो पूरी है।
और इसके नीचे आपको फुट स्टेप भी मिल जाता है। ये अपना एसेसरीज वाला पार्ट है, ये आप लगवा सकते हो, ये आपकी मर्जी है। रेन वाइजर इंस्टॉल है गाड़ी में, जो कि एक एसेसरीज वाला पार्ट है। और ठीक इसके ऊपर रूफ रेल्स भी लगी हैं छोटी वाली, जो कि काफ़ी बढ़िया लग रही है इस गाड़ी के साथ और इसको डिज़ाइन को काफ़ी बढ़िया कर रही है। काफ़ी बड़े ग्लास आते हैं इसमें, तो विजिबिलिटी में तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली। चारों डिस्क आते हैं इस गाड़ी में, तो कोई भी दिक्कत ब्रेकिंग में होगी नहीं। साइड प्रोफाइल में थोड़ा ऐसे लगती है जैसे कि आपके XUV500 आती थी, तो थोड़ा थोड़ा वैसे लगती है बिल्कुल ये। और आ जाते हैं भैया गाड़ी के रियर सेक्शन में और दिखाते हैं आपको क्या कुछ मिल जाता है XUV700 में। AX7L मतलब लग्जरी लाइनअप की आपकी बैजिंग मिल जाएगी, ये देख लो आप ध्यान से। XUV700 की आपको बैजिंग मिल जाएगी। महिंद्रा का न्यू लोगो मिल जाएगा अपना क्रोम ट्रीटमेंट के साथ बीच में, ये देखो क्या प्यारा लग रहा है। इसके ठीक बगल में यहाँ पर कैमरा मिल जाता है और इसके ठीक नीचे अपना नंबर प्लेट वगैरह लगवा सकते हो। पीछे वाइपर, डीफोगर और हाई माउंट स्टॉप लैंप और ऊपर आपको एक छोटा सा स्पॉइलर मिलेगा। शार्क फिन एंटीना मिल जाता है गाड़ी में। तो रियर लुक से भी गाड़ी काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी अच्छा डिज़ाइन करा है महिंद्रा ने। अब गाड़ी की एलईडी लाइट देख लेते हैं रियर में क्या कुछ मिलती है। तो इस प्रकार से आती है इस गाड़ी की कुछ लाइट, जो कि आपको एक एरो डिज़ाइन के साथ मिलेगी और ये लग भी रहा है एरो डिज़ाइन, जिसमें आपको कंप्लीट एलईडी सेटअप मिलेगा। बस आपको इसमें एक रिवर्स लैंप एलईडी के साथ नहीं मिलेगा, जो कि हेलोजन है, और हेलोजन वो आगे इसलिए काम आएगा क्योंकि वो सही से दिख जाता है। बाकी आपको एलईडी सेटअप के साथ मिलेगी और नीचे भी आपको एक हेलोजन बल्ब मिल जाएगा साइड में। काफ़ी प्यारी लग रही है लाइट, और इस लाइट का पता कब चलेगा? नाइट को। नाइट के टाइम आप लोग इसको अच्छे से पता लगा सकते हो। दो पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं गाड़ी में इस प्रकार से कुछ, वैसे चार होने चाहिए थे पर कोई बात नहीं, दो मिल गए तो। नीचे आपको ये रिफ्लेक्टर मिल जाएंगे दोनों इस प्रकार से कुछ, और स्किड प्लेट भी मिल जाती है यहाँ पे सिल्वर फिनिश के साथ। तो ओवरऑल गाड़ी का लुक्स काफ़ी बढ़िया है रियर से भी। इस किस भाई की ड्रीम कार XUV है, कमेंट कर दो। बाकी गाड़ी का डिज़ाइन लुक्स एक नंबर है, कोई भी कमी नहीं है। और थोड़ा साइड में आते हैं तो यहाँ पर आपको मिल जाता है फ्यूल लीड और ऊपर मिल जाती है आपको एड्रोनॉक्स की बैजिंग। यहाँ से आप लोग डीजल डलवा सकते हैं अपनी गाड़ी में इस हाथी में। बाहर से तो काफ़ी बात हो गई, चलते हैं गाड़ी के अंदर और दिखाते हैं इस लग्जरी गाड़ी को। XUV के इंटीरियर के बारे में काफ़ी सुना है कि बहुत लग्जरी है, देखते हैं आज कि कैसा लगता है हमें। तो सबसे पहले अगर इंटीरियर पे नज़र डालें अभी डोर से ही, तो हमको आ रही है लाइट नज़र नीचे। डोर खोलते ही साइड वाले बंदे को नज़र आ जाएगा। मेमोरी फंक्शनल इलेक्ट्रिक सीट्स मिल जाती है आपको ये। इसके साइड में सिल्वर कलर का डोर ओपनर मिल जाता है और यहाँ पर पावर विंडो के कंट्रोल्स और अपने ORVMs के सभी कंट्रोल यहीं मिल जाते हैं आपको। यहाँ पर लेदर का यूज़ करा है जो कि काफ़ी बढ़िया लगता है, सॉफ्ट है बिल्कुल। और यहाँ पर भी आपको कंप्लीट ग्लॉसी ब्लैक मिल जाएगा जो कि काफ़ी बढ़िया लगता है, प्रीमियम बनाता है इस गाड़ी को। नीचे की ओर आपको बॉटल होल्डर मिल जाते हैं और स्पीकर सिस्टम मिल जाता है, सोनी का स्पीकर इसमें आते हैं और काफ़ी बढ़िया साउंड सिस्टम है गाड़ी का। और ऐसा कुछ आता है गाड़ी का इंटीरियर, ये देखो सामने अपने।
क्या गाड़ी लगती है। मतलब अगर आप एक बार लोगो हटा दो तो ऐसा लगता है पता नहीं कहाँ बाहर की गाड़ी हो, इतनी महंगी गाड़ी। और ऐसी कुछ आती है इसमें सीट्स लेदर की, और सीट्स के नीचे ये लंबर सपोर्ट के लिए ऑप्शन मिल जाता है। बाकी चीज़ें तो डोर्स पे दिखा दी थी मैंने, जो कि आपको फुल इलेक्ट्रिक मिलेगी। तो भैया बैठते हैं गाड़ी में, ज़्यादा चढ़ने में मुझे दिक्कत नहीं हो रही है, आराम से मैं बैठ जा रहा हूँ। और साइड से शुरुआत करते हैं फिर। ये आपने ए बी सी पैडल, ये अपना ऑटोमेटिक ऑन ऑफ, ये अपना ट्रैक्शन कंट्रोल मिल जाता है, हिल होल्ड मिल जाता है। यहाँ से आप अपनी हेडलैम्प को एडजस्ट कर सकते हैं। एसी वेंट के ऊपर भी आपको सिल्वर फिनिश मिल जाती है। तो भाई ऐसा कुछ है गाड़ी का interior X U V seven double O का। ये देखिए बिल्कुल लग्जरी लेदरेट पूरा इंटीरियर है। और जो कलर कॉम्बिनेशन का यूज़ करा है वो एकदम एक नंबर करा है। क्या बड़ी सी स्क्रीन दिखती है। महिंद्रा का ट्विन पिक लोगो मिल जाता है, जिससे ये गाड़ी काफ़ी और बढ़िया हो जाती है। एक एडवांस गाड़ी, फ्यूचरिस्टिक गाड़ी आप कह सकते हैं। शुरुआत करते हैं स्टीयरिंग व्हील से गाड़ी के। ऐसा कुछ आता है अपना गाड़ी का लेदरेट स्टीयरिंग व्हील। इस पूरे स्टीयरिंग में आपको स्टिचिंग मिलेगी, जिससे काफ़ी सॉफ्ट आपको पता लगेगा ये कि अपना लेदर का है। और यहाँ पर भी यूज़ करा गया है ये सिल्वर फिनिश, जो कि बढ़िया लग रही है। यहाँ पर लेफ्ट साइड में आपको wiper control, rain sensing wiper control, right side में आपको ऑटो हेडलैम्प, ये सब कंट्रोल आप कर सकते हो। स्टीयरिंग पे आपको लेफ्ट साइड में आपको जितने भी मीडिया से रिलेटेड अपने कंट्रोल्स हैं वो सभी मिल जाएंगे, वॉल्यूम, कॉलिंग वगैरह। और राइट साइड में क्रूज कंट्रोल और एम आई डी के कुछ फीचर अपना आप सेट कर सकते हैं यहाँ से। कंप्लीट आपको ये सॉफ्ट टच मिलने वाला है। और बीच में आपको महिंद्रा का लोगो। गाड़ी बड़ी आती है तो एसी तो वही हो गई। तो एसी में आपको वेंट्स देख लेते हैं कैसे हैं। तो अपना सिल्वर फिनिश के साथ है, दो वेंट और दो यहाँ पर हैं, तो आपके चार डैशबोर्ड पे वेंट मिल जाते हैं इसके। स्क्रीन मैं अभी ऑन करके बता नहीं रहा हूँ, पर इसमें आपको बता देता हूँ क्या कुछ इसमें मिल जाता है। फुल डिजिटल आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है, जिसमें आपको सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आ जाती है। यहाँ मिल जाती है आपको 10.25 इंच की टच स्क्रीन, जिसमें आपको Android Auto, Apple CarPlay, ADAS, navigation, Bluetooth सभी फीचर आपको मिल जाते हैं। और यहाँ पर एड्रोनॉक्स की यहाँ पे बैजिंग भी है। इसमें एक तरफ इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है और दूसरी तरफ अपना इंफोटेनमेंट है। और इसमें इतने सारे फीचर्स हैं कि अगर मैं एक अलग से वीडियो बनाऊं तो वो बन जाएगी पूरी। ये भाई अपना एक फीचर्स के लिए अलग वीडियो बनाएंगे, क्योंकि इसमें बहुत सारे फीचर्स आते हैं। इसके लिए भैया काफ़ी डिटेल में जाना होगा एक एक फीचर को समझने। बाकी सीन ऐसा है कि आप सारी चीज़ें यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हैं अगर आपको आता है। और यहाँ मिल जाता है आपको इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन। गाड़ी में मिल जाते हैं टोटल 12 स्पीकर सोनी के, जिससे आपको कोई भी कमी नहीं होने वाली है साउंड सिस्टम में गाड़ी में। तो इसीलिए आपको इंस्टॉल करवाने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि 12 स्पीकर आते हैं, 12 कम नहीं होते हैं। बाकी सेंटर में देखते हैं क्या कुछ मिल जाता है बीच में। बीच में आपको काफ़ी सारी चीज़ें नज़र आ रही होंगी। सबसे पहले अपना कंप्लीट ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाता है। इसमें आपको ड्यूअल एसी सिस्टम मिल जाता है। काफ़ी सारे मोड्स हैं, ऑटो मोड, ये रियर एसी, ये सब आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। नीचे कुछ फीचर्स दिए गए हैं जिसमें आपको 360 degree camera, hazard light, eye mode, ये सब आपको फीचर्स यहाँ पे मिल जाएंगे कंप्लीट।
यहाँ मिल जाता है आपको वायरलेस चार्जिंग पोर्ट, जहाँ पर आप आराम से अपना यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद अपना गाड़ी मैनुअल है तो इसमें मिल जाता है आपको six speed manual transmission. Gear knob भी काफ़ी बढ़िया लग रहा है फिनिश के साथ और कोई भी कमी नहीं है इसमें। और इसके बगल में आपको इलेक्ट्रिक पार्किंग के साथ आपको ऑटो होल्ड का फीचर मिलेगा। दो कप होल्डर मिल जाते हैं और इसके बगल में जो आपकी ये गोल सी अपना नॉब देख रहे होंगे, इसे अपना इंफोटेनमेंट कंट्रोल के लिए मिल जाता है, जो कि काफ़ी बढ़िया लग रहा है, प्रीमियम लगता है एकदम। और इतनी महंगी गाड़ी है तो आपको आर्मरेस्ट मिल जाता है, जिसे आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं आगे पीछे। और इसमें थोड़ा स्पेस भी मिलता है, दिखाता हूँ आपको। तो यहाँ पर इतना स्पेस मिल जाता है, यहाँ पर आप थोड़ा बहुत कुछ भी अपना सामान रख सकते हो। पूरा का पूरा आपको कंप्लीट ये पियानो फिनिश के साथ मिलेगा, तो जिससे गाड़ी काफ़ी प्रीमियम लगती है। इतनी महंगी गाड़ी है तो भाई बात तो कुछ ना कुछ होनी चाहिए। सीट्स काफ़ी कंफर्टेबल है, एडजस्टेबल आपको हेडरेस्ट मिलेंगे। देखते हैं ऊपर की साइड क्या कुछ मिल जाता है। तो I R भी मिल जाता है, जिसे आप इस तरह से अपना सेट कर सकते हैं। सन वाइजर मिल जाता है अपना, स्पीकर मिल जाते हैं। सन वाइजर देखते हैं, इसमें कुछ बिल्कुल प्लेन है, कोई भी नहीं है टिकट वगैरह के लिए, और मिरर भी नहीं है। और ड्राइवर साइड आपको यहाँ पर मिरर मिल जाता है, ऊपर लाइट भी मिल जाती है और इसके ठीक बगल में आपको स्पीकर भी मिल जाता है। ऊपर आपको एलईडी की लाइट्स मिल जाती है वाइट कलर वाली, और उसके बाद आपको सन ग्लास होल्डर मिल जाता है। और इतनी महंगी गाड़ी है तो ये होना भी चाहिए। तो कर देते हैं इसको बंद। और यहाँ मिल जाते हैं कुछ लाइट के कंट्रोल्स। और इसके बाद जो आप बीच में देख रहे होंगे ये, ये आपको अपना सनरूफ का कंट्रोल है। इसमें मिल जाता है आपको पैनारोमिक सनरूफ, काफ़ी बड़ा सनरूफ है देखो। भाई इस गाड़ी की असली जान ये सनरूफ भी है, इतना बड़ा सनरूफ इसमें मिल जाता है, एक अलग ही फील आती है। गाड़ी लग्जरी, इतना बड़ा सनरूफ और बारह स्पीकर सिस्टम और पावर डीजल में तो बात कुछ अलग ही है। पूरा डैशबोर्ड इसका अपना सॉफ्ट टच में है, जो कि बेस कलर वाला पार्ट है वो अपना लेदर पे यूज़ किया गया है। गाड़ी के रियर पे चलते हैं और देखते हैं क्या कुछ मिलता है रियर में। तो आगे भाई अपना रियर सेक्शन में, और रियर सेक्शन को देखते ही आपको बताते हैं सबसे पहले क्या कुछ मिल जाता है। पावर विंडो के कंट्रोल्स मिल जाते हैं, डोर ओपनर आपको सिल्वर फिनिश के साथ मिल जाता है ये, और यहाँ पर आपको पियानो फिनिश मिल जाती है, और ये अपना लेदर वाला पार्ट मिल जाता है पियानो फिनिश के बाद, काफ़ी सॉफ्ट टच में है ये। और यहाँ पर अपना बॉटल होल्डर वगैरह मिल जाता है, और यहाँ अपना स्पीकर सोनी वाला। XUV700 की यहाँ पर आपको प्लेट मिल जाएगी, जो कि काफ़ी बढ़िया लग रही है। बाकी गाड़ी की सीट्स देख लो आप, कोई भी दिक्कत नहीं है, तीन लोग इसमें आराम से बैठ सकते हैं खुले होकर, एकदम बढ़िया सीट है और लेदर में पूरी सीट आती है। तो अभी यहाँ पर स्पेस की कमी तो मुझे लग नहीं रही है, स्पेस तो मुझे भरपूर दिखाई दे रहा है बैठने पे। ये देखो मेरे लेग रूम कितना ज़्यादा स्पेस मिल जाता है, और आगे अपना कुछ मैगजीन वगैरह आप सीट के पीछे रख सकते हो पढ़ने के लिए। और पीछे से आप इंटीरियर देख सकते हैं, एकदम एक नंबर लग रहा है गाड़ी का, लग्जरी गाड़ी। रूफ पर भी आपको ये एलईडी लैंप मिल जाता है, जिससे गाड़ी की विजिबिलिटी बढ़िया हो जाती है। और यहाँ पर हैंडल मिल जाता है एडजस्ट वाला, और दोनों साइड आपको लैंप मिल जाते हैं। तो एक एक चीज़ का बड़ा ध्यान रखा गया है महिंद्रा की तरफ से। बीच वाली सीट में भी आपको ये एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं, और बीच में आपको ये आर्मरेस्ट भी मिल जाता है, और बीच वाले बंदे के लिए भी एक छोटा सा हेडरेस्ट मिल जाता है। ये देखो अपना आर्मरेस्ट, जिससे आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी।
और पीछे भी आपको ये दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं और दो लोग इसमें आराम से बैठ सकते हैं। और पीछे भी आपको एसी वेंट मिल जाते हैं, चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है, स्पीकर मिल जाते हैं दोनों, और आपके बॉटल होल्डर भी मिल जाता है। और क्या चाहिए आपको पीछे। और पीछे देखो स्पेस भी मिल जाता है, दो लोग इसमें आराम से बैठ सकते हैं खुले, मतलब कि आपको ठीक ठाक मीडियम सा स्पेस मिल जाएगा। क्वार्टर ग्लास आप देख सकते हैं काफ़ी बड़े लगते हैं इस गाड़ी के। ये देखो इसमें आपको ऐसी वेंट में नज़र आ रहा होगा, तो पीछे भी आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली। रियर एसी वेंट भी मिल जाते हैं आपको, तो यहाँ पर कूलिंग के लिए कोई भी दिक्कत नहीं होगी। और इसके नीचे भी आपको थोड़ा सा स्पेस मिल जाएगा। टाइप सी चार्जिंग पोर्ट मिल जाएगा आपको, और इसके बगल में आप थोड़ा बहुत स्पेस है जहाँ पर अपना फ़ोन वगैरह आप रख सकते हैं। बाकी सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है। बाहर चलते हैं अब और कुछ चीज़ों के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले XUV700 के इंजन की बात करते हैं। इसमें मिलता है आपको 2.2 लीटर का four cylinder M hawk diesel engine. Power की बात करें तो फोर सिलेंडर में ये आपको 182 bhp की पावर देता है और 420 Nm का टॉर्क देता है। हिमाचल प्रदेश पांवटा साहिब महिंद्रा में मैं इस टाइम हूँ, जहाँ पे इसका प्राइस तेईस लाख तेरह हज़ार रुपये है। और ये प्राइस एक्स शोरूम है, ऑन रोड आप अपने हिसाब से देख लेना, अपने स्टेट के हिसाब से देख लेना। बाकी आप शोरूम में कांटेक्ट कर सकते हैं कोई भी डिटेल के लिए और गाड़ी लेने के लिए। मैंने मैंने आपको सारी डिटेल बता दी है इस गाड़ी के बारे में, कोई डिटेल रह गई होगी तो भैया माफ़ करना आप लोग। कि वीडियो अगर अच्छी लगी होगी तो सपोर्ट करना और चैनल को करना सब्सक्राइब। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you so much.